कल सिक्योर्टी फोर्सेज जो है कुछ समय से उनको फॉरंट टर्रिस्ट का जो अपर रीजिस में मूवमेंट का जो इतला थी और उसी असना में यहां जो है गागरमंदू जो इलाका है वहां पर सर्च उपरेशन चल रहा था तो सिक्योर्टी फोर्सेज की पार्टी को कुछ फॉरंट टर्रिस्ट का मूवमेंट दिखा और इस असना में उनका जो बोलियों का तबादला हुआ अपरमाई का और उसके बाद यह ऑपरेशन स्टार्ट होगी तो अपर रीचिस में है यह गागरमंदू के अपर रीचिस मे यह ऑपरेशन चल रहा है और इस ऑपरेशन के तौरान जो है सिक्योर्टी फोर्सेज के जो दो एहले कारों को जो थे वो शदीद तोर से जख्मी हो गए थे बाद में अपर एक और इंजल था जो कि अभी स्टेबल है और इसी वहाँ पर एक और तफ्तीश का मौजू भी है है वहाँ पर कुछ और लोग थे जो कि इस गोलियों के तबादले में उसकी जद में आये जिसमें एक जो सिविलियन था वो भी शदीद तोर पर जख्मी होके ही सकंब टू इस इंजरी से जो दूसरा सिविलियन है वो जेरे इलाज है और अभी तक की ताजा जानकारी से वो पू看 जो है डोड़ा की जो सीमाएं है वोड़र है उसके पास में है यह उसी पॉर्डर के काफी पास में है तो यह अभी आपको बागी तक आज़ीला जो है बात में सऺजा की जाएंगी चूंकि अभी ऑपरेशन अभी चल राहा है search operation काफी intensively चल रहा है तो उसके बाद जब conclude होने के बाद ही इस तरह की जानकारी शेयर कर पाई है कितना बड़ा एक group था जिनके साथ यह अभी यह group था लगबग तीन से चार होने का कयास है जो कि अभी जब यह conclude होगा तो उसी के बाद search operation होने के बाद ही आपको और पुक्ता तोर पे इसकी जानकारी बताना मुनासिब हो है सच जो civilians कम हुआ है क्या वो GW था या फिर आम नाड़ा देखे यह तफ्तीश का मौजू है क्योंकि वो उनका वहां पे रहना और उसी जो terrorist हैं उनके आसपास उनकी मौजूदगी होना that is a matter of investigation we are also investigating their roles and involvement if there is any thank you sir